दर्शकों, स्वागत है आपका Khabar Face2face में। आप देख रहे हैं Khabar Face2face YouTube channel और मैं हूं जिशान आजमी। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबरें।
मुंबई के बांगुर नगर पुलिस ने 48 घंटों के भीतर तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार। रविवार को टेलीविजन निर्माता निर्देशक Santosh Gupta के घर पर लुटेरों ने धावा बोल दिया और 40 लाख रुपए की नकदी और आभूषण उड़ा ले गए। बुधवार तक पुलिस ने इस मामले के सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया था और जैसा कि पता चला है, डकैती की योजना बनाने वाले आरोपियों में से एक गुप्ता के लिए एक ठेकेदार के रूप में काम करता था। वहीं दो अन्य आरोपी टेलीविजन स्टूडियो सेट पर काम करते थे। बांगुर नगर पुलिस ने कहा कि आरोपी ठेकेदार Sarvesh Sharam, जिसकी उम्र 45 वर्ष है, और उसके दो साथी Mushtaqeem Shaikh, जिसकी उम्र 28 वर्ष है, और Divesh Savasia, जिसकी उम्र 31 वर्ष है। एक आरोपी बुधवार को और दूसरे दो को मंगलवार रात को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस के मुताबिक शरम गुप्ता के लिए टीवी सेट और घर दोनों जगह काम करता था, इसलिए उसे पता था कि प्रोड्यूसर अपने घर में पैसा रखता है। वो तिजोरी का स्थान भी जानता था। इन सब जानकारियों के साथ तीनों ने रविवार को अपनी योजना को अंजाम देने का फैसला किया। उन्होंने दोपहर करीब एक बज के अट्ठाईस मिनट पर उस वक्त धावा बोला जब गुप्ता काम पर गए थे। दो नकाबपोशों को घर में घुसते देख चौधरी ने गुप्ता को फोन किया और उन्हें इस बारे में सचेत करने की कोशिश की। फिर दोनों ने चौधरी को पकड़ लिया और बंदूक की नोक पर बांध दिया। इसके बाद बदमाशों ने कमरे का दरवाजा तोड़ा और अलमारी से नकदी व कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। पुलिस ने कहा कि रविवार को चोरी की सूचना मिली और उन्होंने इमारत और आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों से फुटेज खंगाल कर जांच शुरू की। दोनों लुटेरों के नकाबपोश होने के कारण पुलिस उनकी शिनाख्त नहीं कर सकी। हालांकि सीसीटीवी फुटेज में दोनों आरोपियों ने जिस दोपहिया वाहन का इस्तेमाल किया था, उसका पीछा करते हुए उन्होंने उन्हें पास की एक दुकान पर ट्रेस किया, जहां उन्होंने मास्क खरीदे थे। दोनों बिना मास्क और अलग-अलग कपड़े पहने कैमरे में कैद हुए। दो गिरफ्तार लोगों के माध्यम से हमें पता चला कि योजना शरम द्वारा रची गई थी, एक पुलिस अधिकारी ने ये कहा।